सब्सक्राइब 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 हलो दोस्तो PTM में एक एरर आता है Production API Keys Cannot be Enable in your account आज मैं आप लोगों बताऊंगा कैसे आप वो एरर और जो प्रॉबलम है उसका solution ढूंड सकते हो दोस्तो तो दोस्तो वैसे तो PTM में मैंने बहुत सारी वीडियोज बना रखे हैं आप चाहे तो वो सारी वीडियोज जा के देख सकते हो दोस्तो आज मैं बताऊंगा आप लोगों कैसे जो your production API Keys Cannot be Enable उसका solution बताऊंगा दोस्तो दोस्तो होता क्या है वैसे PTM में यह error आने का बहुत कारण है दोस्तो आपका PTM है वो KYC नहीं किया गया है दोस्तो दोस्तो यह वीडियो को पूरा देखे बहुत सारी वीडियोज में बनाता रहता हूं जो कि आपके useful हो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले तो आप मेरी सारी वीडियोज देख सकते हो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा ले तो दोस्तो PTM में जो error आता है यह बहुत कारण से आता है अगर आपने KYC नहीं किया है दोस्तो तो आप आपका यह error आ सकता है बाद में आता है उसके बाद आप आपका स्टाटर प्लाइन है प्लाइन पे भी डिपेंड करता है यह error का उसके बाद भी PAN Card ने आपने अटास नहीं किया है तो PAN Card पे भी डिपेंड करता है यह error का अगर आप यह सारा फिलप कर चुके हो मतलब सारा अच्छे तरह से फिलप कर सकते है फिर भी आपको कुछ ऐसे error आ रहा है दोस्तों इस error पे मेरे को बहुत message आया थे इस्टाग्राम पे आप मेरे को instagram पे directly message कर सकते हो gupta underscore sam64 करके है आप मेरे को instagram पे message करो फिर भी आपको problem आता है तो आप मैं जरूर कोशिश करूँगा कि आपका solution मिल जाए दोस्तों तो बहुत सारे message आया थे मैंने उन लोगों को reply भी किया और उनको error से भी छुटकारा मिल गया और उनका solution मिल गया यह your production API keys cannot be enabled दोस्तों तो यह video आपको अच्छा लगा हो और वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को subscribe किजिए और बेल आइकन को दबाए बहुत सारी में वीडियो बनाता रहता हूँ जैसे कि या आप कैसे business proof ले सकते हो वो भी free of cost में उसके बाद GST कैसे ले सकते हो GST पर भी मैंने बहुत सारी वीडियो बना रहता है उसके बाद company कैसे रेजिस्टर कर सकते हो दोस्तों बहुत सारी informative वीडियो में बनाता रहता हूँ दोस्तों आप मेरे चैनल को subscribe कर लो और बेल आइकन को दबा ले आपको notification मिलती रहेंगी थैंक्स दोस्तों आप मेरे को instagram पे message कर सकते हो अगर आपका ये error नहीं ठीक हुआ तो thank you guys